हाई गाईज वालकाम बेक टू चनल दोस्तों आज मैं हूँ कलंगुट बीच के मार्केट एरिया और यह पार्किंग प्लेस है फॉरुलर और बस मिनी बस टेंपो ट्रावलर का पार्किंग प्लेस है पूरा एरिया आपको पहले दिखाता हूं और यहां पर क्यों हूं यह केब कहां पर बुक करें ग्रूप में आ रहे हो तो 14-seater या फिट्वेंटी सीटर का जो टेंपो ट्रावलर है उसका क्या चार्जेस होता है के पर डे का साइट सीन के लिए क्या चार्जेस होता है नोर्थ गौवा साउध गौवा आप अगर टूर करना चाहते हो तो कौनसे गाड़ी आपको कितना चार्ज पड़ेगा यह वीडियो में आपको बताने वाला हूँ मेरा साइट में आप देख रहे हो ना यहां पर यह फोर सीटर है उसके बाद यह साइड में टेंपो ट्रावलर है मिनी बस है यह सारे आपको साइट सीन के लिए आप यूज कर सकते हो तो इसका booking process वहाँ पर जाके बात करेंगे आईए वीडियो स्टार्ट करने से पहले यहां पर अपना जो ओनर है यह जो कार और जो वेहिकल देख रहे हो ना इनका ओनर यहां पर साइस भाई साब है साइस भाई साब चैनल में वलकाम आपको अभी इन से जानेंगे आपके पास कुन से कुन से गाड़ी है और उसका रेंज जा लेंगे पहले क्या क्या गाड़ी है पहले आप दिखाई यहां अगर ग्रूब में ट्रावल कर रहे हो ना टेंपर ट्रावलर आपके लिए बेस्ट है और इसके साथ इनके पास मेनी बस भी है 40 सिटर वो पूरा SML है पै उसके आगे आपको दिख रहा है वो है 26 सिटर यह सारे गाड़ी का उप्शन से आप अगर रेंड करना चाहते हो तो साइस बाई उसके पूरा डिटेल देंगे कैसे बुक करना चाहिए और उसका बुकिंग प्रोसेस के आहे प्राइज बगर डिटेल में बताएंगे इनका आड़ी ज्यादा करके आपको यह कालंगुट एरिया में मिल जाएगा अब ही मुझे बताइए आप कैसे टूर कराते हो कैसे बुकिंग लेते हो देखो जो गोवा में जो हमारे चलते हैं वह है नौद गोवा टूर साओध गोवा टूर दूट सागर वोटर फॉल जैसे कि म मतलब है कुछ लोग क्या करते हैं नोर्दोडोँ से है सौन जाना जाते है पालोलित है यह आगोंडा भीश यह गूमना जातें वो पूरा दिन अपको उसके चार्ज्श क्या होता है पूरा दिन का यह से काट कॉंसे गाटे लेता है उसके ओपर डिपन्डे है एक्जाम्पल हमने शुट लिया उसका 4,500 पर डेकर पालोली में रागॉंडा बीशना टाइमिंग और कुछ चुछ टैमिंग सुबह 10 तू इवनिंग 6 कॉलक तर एटास करेता है नॉर्थ गॉआ साउध गॉआ के लिए क्या पैसे चार्जेस है नॉर्थ गॉआ के लिए सिद इसे कि मेरे फिचे देख रहे हैं यहां पर 2-3 बस लगा है गुरूप ट्रावल करते हैं तो गुरूप के लिए यह टेम्पो ट्रावलर 14 सिटर 40 सिटर या फिर 20 सिटर ऐसे भी आप हायर कर सकते हो फैमिली में हो कॉपल्स में हो अब के लिए छोटे गाड़ी का उप्शन स अबिका बता दीजिए अबिका मिला नायड का हम लोग जो एक्स्टा जो है ड्रावर के अलावंस वो देते हैं प्लस रेट इनके कांटेक्ट डिटेल्स डिस्क्रिप्शन में है कॉल करके उस टाइम करने के बाद आप बुक कर सकते हो सारे फैसलिटी मिलेगा आपको कोई अब भी एरपोर्ट से रेहलोय स्टेशन से अपका फिकप ड्रॉप हो जाता है कोई भी आपको अगर घूमना है साइट सीन करना है उसके भी ऑप्सन मिलेगा अपका अगर ग्रूप है तो बड़ा गाड़ी ले सकते हो दो लोग या चार लोग हो तो आप चोटा गड़ी मे देख लेते हैं पहले हम यह मिनि बस जो है इसको एक्स्प्लोर करेंगे कैसा फैसलिटी से वाव बढ़िया पूरा न्यू बस है अप कंडिशन देख सकते हैं इसलिए इसलिए दिखा रहा हूं आप अगर बुक करते हो मिनि बस क्या-क्या फैसलिटी से गाड़ी में सीट पर पॉइंट है उसमें साउंड सिस्टम वगरा सब है प्लस फूफर भी इदर लगा हुआ है तो साउंड सिस्टम वगरा सब गाड़ी पूरा एक्जीगट्यू कोच है सीट भी सब बनाद पुश्बैक सीट है तो साइट सीन करते वग आपको कोई भी टेंचन नहीं ह होगा कितने भी धूफ होने तो कुछ भी रहने तो आप आराम से एसी में बैठके कॉमफर्टेबली पूरे आपका साइट सीन करोगे नौर्ध गौवा साउध गौवा हो या फिर दूर्जेशिक दूद्सागर वाटरफॉल होगे यह सारे साइट सीन आप ऐसे वेहिकिल मे होता है यह बस अच्छा नहीं है अमको टेक्सी अच्छा नहीं मिला ऐसे बोलते हैं मुझे कमेंट करते हैं इसलिए मैं सोचा बिल्कुल आपको तो अंदर से दिखाओं आप अगर रेंड करते हो तो कैसा फैसलिटीज मिलेगा और इनका ना कॉर्परेट बुकिंग भी होत से यह वाला टेंपो ट्रावलर कहां पर दिखाते हैं आजाओ 26 अब ही जो हम लोग आये हैं यह टेंपो ट्रावलर 26 सिटर है बहुत सारे लोग ना कंपनी के मिटिंग हो या फिर कोई भी इवेंट के लिए गोवा आते हैं उनके लिए चाहिए होता है ऐसे बड़ा टेंपो टेंपो ट्रावलर 26 सिटर 20 सिटर या फिर 40 सिटर मिनी बस या फिर बस बगएर आपको अगर बुक करना है कंपनी की रिलेटेड यह भी इनके पास ऑप्शन से साइस ऐसे अगर ग्रूप में बुकिंग होता है तो कुछ डिसकाउंट बगएर आप देते हो बिल्कुर वो ड पिक अंड रॉप एंड टू डेस का साइट सिंग तो उसका अरां ट्वेंटी दॉजन के आसपास आएगा पूरा चार दिन के लिए चार चार दिन के लिए पिक अंड रॉप एरपोर्ट स्टेशन और एक दिन नौद गवा एक दिन साउध गोवा यह भी पूरा एसी है तो 4,500 रॉप लेता है और साउध गोवा जाना है तो 5,000 अगर दिस्पोजल बेजिस पे मंगता है तो 8-80 km पे हम लोग प्रोवाइड करते है डिस्पोजल मतलब में समझा लिए डिस्पोजल मतलब सुबा दस से शाम को 6 बैता है मतलब 8-80 km हम लोग 5,000 पे करते है इसके उ और आफटर 10 मतलब रात को 10 बजे के बाद 300 रुपीस पर आवर है नाइट चार्जे से यहां पर इंक्लूड होता है अब कोई भी टेक्सी करो यह फिर कोई भी कैब करो लेट नाइट का अलग अलग चार्जे से यह बिलकुल कंफर्म कर लीजेगा ओके आप बाद में फोन म आपके पास है फोर शिटर से लेके 40 शिटर तक का सारे उप्संस है यहां पर यह गाड़ी भी हम लोग चेक करेंगे यह इनके पास अर्टीगा है सिक्सिटर इसके भी इंसाइड आपको दिखायता हूं क्या क्या उप्संस मिलेगा आप अगर साइट सीन के लिए इसको हायर करते हो साइस बता हो इसका यह है सिक्सिटर फर्टीगा यहां प्याराम से तीन लोग बेट सकते हो उसके पीछे दो लोग के लिए आपके अरम से बैठ होगे ऐसी है मीजिक सिस्टम है इनके पास जो आप्संस है मैं आपको दिखा दूं एक बार अर्टी गाज़ दो सूइफट डीज declar और भी गाड़ी है ये साइड में है इनका uh लगार अभी तक आया नहीं तो वहाँ पे दो गाड़ी है और इसके बाद यह साइड में जो सारे है तीमपर टॉत्र contributions यह जो सारे गाड़ी साइस भाई साब का है आप बिल्कुल अपने हिसाब से बुक कर सकते हो आपको कौन सा चाहिए होगा फैमिली में आ रहे हो कपल्स में आ रहे हो उसके हिसाब साब बुक करके जा सकते हो मैं अभी कलंगूट बीच के पार्किंग एरिया में हूँ यह जो साइड में पूरा मार्केट अरहिया है और यहां पर आप देखो यहां पर पार्किंग एरिया के बगल में हें साइस अगर फेमिली रेस्टोरांट है यहां से 100 मिटर पर आपको कलंगुट बीच आता है तो यहां पर और यह जो चोटा वाला है ना डीजायर भी थोड़ा आपको दिखाए तो अंदर से कपल्स के लिए आप अगर कपल में आ रहे हो ना अपको कैसा अपसिंस मेलेगा मैं आपको दिखाए जाओं यह फॉर सिटर है तीन लोग के लिए आराम से कमपटेबल ही जा सकते हो कपल हो तो आराम से पीछे बैठोगे बच्चे रहेंगे तो हो जाएगा पीछे वाला जो श आपको दिखाया गाड़ी के इंसाइड भी आपको दिखा दिया अभी मैंने आपका जो इसु रहता है ना ट्रेस्ट इसके लिए इनके ओफिस में जाएंगे इनके ओफिस यहां से कितना दूर है जिदर से आप किलोमेटर के दूरी पर है बागा बागा और कलंगूड के र दिखाता हूं, यहां से हम लोग निकल गए, पारकिंग एरिया से, यह जो दिख रहा है आपको यह कलंगुट बीच का मारकेट इरिया, यहां से बीच साइट के रोड है, और सामने जो आपको दिख रहा है न, यह कलंगुट और बहगा वाला सरकल है, लेप्ट में जाओगे तो बागा बीच के लिए जाता है टीटोस लेन बागा बीच तो आपको लेप्ट में जाना है ट्राफिक क्योंकि यहां पर ट्राफिक होता है में टॉरिस्ट प्लेस है जैसे कि आप लोगों को देखरों यह सारे टॉरिस्ट अभी यहां पर जाके आपको दिखाता हूं पहले इनका प्लेस्ट करेंगे बिल्कुल लोगों का ट्रस्ट इसू रहता है ट्रस्टेबल होता है कि लिए इनके आफिस में आ गया हूं साइस बैठे यहां पर चिक है तो इनके आपका रेजिस्टेशन बगरा मुझे थोड़ा दिखाना है लोगों को यहां पर है कलंगुट पंचाय सब्सक्राइब करें जिस्टेशन बगरां यहां से भी आकर आप सारे बुकिंग्स वगरां लें सकते हैं जैसे कि इनका सर्विस सबको दिख रहा हो गया ना यह सारे सर्विस साइट सीन वगरा दूस्के साथ यहां पर इसाओध में नोर्थ गॉए साइट पॉइंट है और डॉलफिन ट्रेप आइलेंड ट्रेप स्कूबा डाइबिंग उसके साथ यहां पर साउध गॉआ का ट्रीप यहां पर है दुद्स अगर वाटरफल का ट्रीप यह साइड में आपको दिख रहा है यह देखो बस सर्विस वगरा पिक अप ड्रॉप सारे यहां पर आपको स्क्रिप्शन में मिलेगा कॉल करके इनसे इन्फोर्मेशन ले सकते हो अभी बुकिंग प्रॉसेस यहां पर आप देखो अच्छा बुकिंग प्रॉसेस क्या थोड़ा बताऊ सब्सक्राइब करते हैं इस पर सब्सक्राइब करके आपको इसका कॉपी वाट्सप किया जाए सब्सक्राइब करने के लिए डिस्क्रिप्शन में सब्सक्राइब करने के लिए जाके चेक आउट कीजिए कॉल करके आपका बुकिंग ले सकते हैं असा करते आप लोगों को हेल्प होगा वीडियो कैसा लगा कमेंट कर दीजिएगा और कुछ भी आपका अगर क्वेरी रहेगा कमेंट डाउन कीजिएगा में रिप्लाइब करूंगा और साइस भाए अगर कुछ कमेंट्स आता है उ पसंद आया होगा पसंद आया है तो लाइक शेर और चैनल में नए हो सब्सक्राइब करके तो लाइक होने के लिए जल्दी मिलेगा अगरे वीडियो में टेंदे टेक क्यार वाबास